नमस्कार, न्यूज टाइम्स के इस बुलेटिन में आप सभी का स्वागत है। आपके साथ मैं तृप्ति विश्वकर्मा। आइए खबरों का सिलसिला अब शुरू करते हैं। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के अवसर पर पश्चिमी सिंहभूम में कई स्थानों पर योग शिविर का आयोजन किया गया। इस दौरान योग कराने के साथ ही सेहतमंद बने रहने के लिए इसके फायदे के बारे में भी बताया गया। पर्यटन, कला संस्कृति, खेलकूद, युवा कार्य निदेशालय की ओर से पश्चिमी सिंहभूम जिले के अंतर्गत संचालित बैडमिंटन डे बोर्डिंग प्रशिक्षण केंद्र, इंडोर स्टेडियम चाईबासा, फुटबॉल आवासीय प्रशिक्षण केंद्र, जिला स्कूल चाईबासा, फुटबॉल आवासीय प्रशिक्षण केंद्र चक्रधरपुर एवं क्रीड़ा क्रिसलय तीरंदाजी डे बोर्डिंग प्रशिक्षण केंद्र खूंटपानी चाईबासा एवं तीरंदाजी आवासीय प्रशिक्षण केंद्र कुमारडुंगी के खिलाड़ियों ने सूर्य नमस्कार एवं योगासन का अभ्यास कराया गया। चाईबासा व्यवहार न्यायालय परिसर में भी योग शिविर का आयोजन किया गया। प्रधान जिला एवं सत्र न्यायाधीश विश्वनाथ शुक्ला, प्रधान न्यायाधीश कुटुंब न्यायालय योगेश्वर मणि समेत सभी न्यायिक पदाधिकारी, अधिवक्ता और न्यायालय के कर्मचारियों ने हिस्सा लिया। योग प्रशिक्षक सुनील प्रजापति द्वारा सभी को योग करवाया गया। इधर टाउन क्लब मैदान में योग दिवस मनाया गया। योग शिक्षक सौरभ प्रसाद द्वारा उपस्थित लोगों को योगाभ्यास कराया गया। इस दौरान योग शिक्षक सौरभ प्रसाद ने बताया कि योग दिवस मनाने का उद्देश्य तब पूरा होगा जब हम सभी लोग अपनी दिनचर्या में शामिल करेंगे और हर दिन कम से कम आधा घंटा योगासन का अभ्यास करेंगे। इस मौके पर मनोज लियांगी, हेमंत केसरी, नवीन गुप्ता, प्रताप कटियार, दिलीप साव, राजीव गुप्ता, मदन गुप्ता, संजय विश्वकर्मा, मोहन ठाकुर सहित अन्य लोग मौजूद रहे। योग प्रशिक्षक कन्हैया लाल अग्रवाल ने अपने घर पर योग दिवस कार्यक्रम आयोजित किया। परिवार के सदस्यों ने मिलकर योग का अभ्यास किया। उन्होंने कहा कि आज के तनावपूर्ण जिंदगी में हर व्यक्ति को कम से कम 40 मिनट योग और प्राणायाम अवश्य करना चाहिए। योग ही एकमात्र उपाय है जिससे हम अपने आप को स्वस्थ और निरोग रख सकते हैं। भारतीय जनता पार्टी की ओर से जिले के सभी 23 मंडलों में योग दिवस मनाया गया। पहले से तय कार्यक्रम के अनुरूप सभी वरिष्ठ कार्यकर्ता, मंडल अध्यक्ष, जिला एवं मंडल के कार्य समिति सदस्य अपने अपने मंडलों में एकत्रित हुए और योग का अभ्यास किया। वरिष्ठ कार्यकर्ताओं द्वारा बताया गया कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी नियमित रूप से योग करते हैं और पूरी दुनिया में योग से निरोग रहने का संदेश देते रहते हैं।
अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के मौके पर मांगीलाल रुंगटा प्लस टू विद्यालय के शिक्षकों, कर्मचारियों और विद्यार्थियों ने मिलकर योगाभ्यास किया। कार्यक्रम का संचालन योग शिक्षिका स्वीटी पासवान और प्रभारी प्राचार्य शिल्पा गुप्ता द्वारा किया गया। भारत सरकार द्वारा दिए गए प्रोटोकॉल के तहत विभिन्न तरह के योगासन, मंत्रोच्चारण, सूर्य नमस्कार और प्राणायाम सामूहिक रूप से किया गया। प्राचार्य ने कहा कि योग से धर्म और विद्या दोनों की रक्षा होती है। इस अमूल्य विद्या को हमें अपने दैनिक जीवन में अपनाने की जरूरत है। महिला कॉलेज चाईबासा परिसर में महिला कॉलेज की एनएसएस इकाई और नेहरू युवा केंद्र की ओर से संयुक्त रूप से अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया गया। प्राचार्य डॉक्टर लोकनाथ ओम प्रकाश, नेहरू युवा केंद्र के प्रोग्राम समन्वयक गिरजानंदन रत्नाकर, डॉक्टर निवारण महता, एनएसएस के प्रोग्राम ऑफिसर डॉक्टर अर्पित सुमन और योग प्रशिक्षक सुमित विश्वकर्मा ने दीप जलाकर कार्यक्रम का शुभारंभ किया। प्राचार्य ने योग करके निरोग रहकर योगासन का शुभारंभ किया। योगासन का आयोजन नेशनल रेफरी रश्मि सिंकू के दिशा निर्देश में किया गया। शहर के टुंगरी मोहल्ले में स्थित गायत्री शक्तिपीठ में भी अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया गया। यहाँ गायत्री शक्तिपीठ से जुड़ी महिलाओं ने योगाभ्यास किया और निरोग रहने का संदेश दिया। वहीं नगर पालिका बंगला मध्य विद्यालय में अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस कार्यक्रम का आयोजन किया गया, जिसमें विद्यालय के प्रधानाचार्य असीम कुमार सिंह, शिक्षकों और बच्चों ने योग का अभ्यास किया। चक्रधरपुर प्रखंड के सिलफोड़ी स्थित सरस्वती शिशु विद्या मंदिर में अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मानवता के लिए योग की थीम के साथ मनाया गया। विद्यालय के सचिव नकुल महतो ने दीप जलाकर कार्यक्रम की शुरुआत की। इसके बाद सरस्वती वंदना की गई और फिर योग प्रारंभ किया गया। विद्यालय के प्रधानाध्यापक रमेश चंद्र महतो ने कहा कि अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस पहली बार 2015 में 21 जून को मनाया गया था। योग से शारीरिक स्वास्थ्य के साथ ही मानसिक मजबूती भी मिलती है। इसके लिए लोगों के बीच जागरूकता फैलाने की जरूरत है।
आया आया नीलम शू में स्कूल का पोशाक, लड़का लड़की छोटा बड़ा मिलेगा हर नाप।
नीलम शू, जी हाँ, नीलम शू का वादा, दाम कम मजबूती ज्यादा। नीलम शू, राजाबाड़ी गली, सदर बाजार, चाईबासा।
आया आया नीलम शू में स्कूल का पोशाक, लड़का लड़की छोटा बड़ा मिलेगा हर नाप।
नीलम शू लेकर आया है सभी स्कूलों का school dress, DAV school, Sant Xavier school, जिला स्कूल, एसपीजी मिशन, संत विवेका, रुंगटा, स्कॉट स्कूल इत्यादि के school dress, school bag, school जूते, मोजे, स्कूल बेल्ट, टिफिन बॉक्स इत्यादि उत्तम क्वालिटी के किफायती दामों में उपलब्ध है। तो अवश्य पधारें नीलम शू, राजाबाड़ी गली, सदर बाजार, चाईबासा। जी हाँ, नीलम शू का वादा, दाम कम मजबूती ज्यादा।
आया आया नीलम शू में स्कूल का पोशाक, लड़का लड़की छोटा बड़ा मिलेगा हर नाप।
रोटरेक्ट क्लब की ओर से डॉक्टर सौम्य सेन गुप्ता क्लिनिक के सहयोग से रुंगटा मैरिज हाउस में आज निःशुल्क स्वास्थ्य जांच शिविर का आयोजन किया गया। शिविर में करीब 101 लोगों का blood sugar, uric acid, blood pressure, pulmonary function test, thyroid function test सहित अन्य तरह की जांच की गई। शिविर का उद्घाटन पश्चिमी सिंहभूम के सिविल सर्जन डॉक्टर बुका उरांव और डॉक्टर सौम्य सेन गुप्ता ने किया। सिविल सर्जन ने इस तरह की सुविधाओं को अन्य जरूरतमंद लोगों तक पहुंचाने का सुझाव दिया और साथ ही उन्होंने सभी लोगों से नियमित रूप से योग करने की सलाह दी। उन्होंने कहा कि इससे तमाम तरह की बीमारियों से बचा जा सकता है। सीएस ने कहा कि शुगर यानी मधुमेह यदि कंट्रोल में ना रहे तो कई दूसरी बीमारियों का आमंत्रित करता है, इसलिए 30 वर्ष की आयु के बाद लगातार चेकअप करवाते रहना चाहिए। डॉक्टर सौम्य सेन गुप्ता ने कहा कि इस तरह का निःशुल्क कैंप हम लगातार करते आ रहे हैं ताकि लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा मदद हो सके। कार्यक्रम के मौके पर रोटरी क्लब के अध्यक्ष महेश खत्री, रितेश मुंधड़ा, दुर्गेश खत्री, रोटरी क्लब के सचिव अक्षय कुमार गुप्ता सहित अन्य सदस्य मौजूद रहे। रोटरेक्ट क्लब के अध्यक्ष निशांत कुमार ने कहा कि हमारी कोशिश होती है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को निःशुल्क स्वास्थ्य जांच की सुविधा मुहैया करा सकें।
ये बहुत अच्छी पहल है और चूँकि ये निःशुल्क कैंप है तो मेरी उम्मीद थी कि यहाँ काफ़ी भीड़ होगी जनता की, लेकिन लगता है कि ये जो आप लोगों का आयोजन स्थल है, थोड़ा सा आदमी लोगों का नज़र से छुप जा रहा है और इसलिए उतना भीड़ हमको लगता है अपेक्षित भीड़ नहीं है। तो अपेक्षित भीड़ आता तो कैंप ज़्यादा सफल होता। और रहा कि डायबिटीज़ प्लस अन्य बीमारियों का स्क्रीनिंग के लिए कैंप है, ये तो बहुत ही अच्छी बात है और साथ ही निःशुल्क निःशुल्क है तो गरीब लोगों का भी इसका लाभ मिले तो ज़्यादा अच्छा रहे।
ये रोटरी क्लब चाईबासा के द्वारा निःशुल्क हेल्थ चेकअप कैंप करवाया जा रहा है, जिसमें डॉक्टर सौम्य सेन गुप्ता हमारी कंसल्टिंग डॉक्टर हैं। और इस कैंप में हमारा blood sugar camp, blood sugar जांच और उससे रिलेटेड बीमारी के के लिए कंसल्टेशन का ये प्रोविज़न है।
केंद्र और राज्य सरकार की योजनाओं को आम लोगों तक सरल और सुलभ तरीके से पहुँचाने के लिए पश्चिमी सिंहभूम के उपायुक्त अनन्य मित्तल ने 25 समाजसेवी संस्थाओं के प्रतिनिधियों के साथ त्रैमासिक बैठक की। बैठक में समाज सेवी संस्थाओं के प्रतिनिधियों ने संस्थाओं के द्वारा क्षेत्र में किए जा रहे कार्यों के बारे में जानकारी दी। प्रतिनिधियों ने स्वास्थ्य, पोषण, शिक्षा, लाइवलीहुड के तहत संचालित कार्यों के बारे में बताया। संस्था के प्रतिनिधियों ने क्षेत्र में कार्य के दौरान आने वाली चुनौतियों और परस्पर सहयोग से इसका निष्पादन से उपायुक्त को अवगत कराया। उपायुक्त ने कहा कि क्षेत्रों में चल रही योजनाओं का नियमित तौर पर साझा किया जाए ताकि गतिविधियों के संचालन में जो चुनौतियाँ आती है, उसे दूर करने का प्रयास किया जा सके। पश्चिमी सिंहभूम के उपायुक्त अनन्य मित्तल ने जिले के किसानों को केसीसी उपलब्ध करवाते हुए उन्हें कृषि आधारित व्यापार से जोड़ने के लिए लगातार प्रयासरत हैं। उपायुक्त ने कहा कि केसीसी के तहत किसानों को उनकी फसलों के लिए ऋण की आवश्यकता की पूर्ति के लिए पर्याप्त समय पर ऋण की सुविधा प्रदान किया जाता है। यह ऋण सुविधा आसानी से योग्यताधारी सभी किसानों को प्रदान किया जाता है। उपायुक्त ने कहा कि किसानों को केसीसी के तहत आच्छादित करने के लिए 23 जून को जिले के सभी 18 प्रखंड मुख्यालयों में कृषि, पशुपालन विभाग और बैंकों के द्वारा मेगा केसीसी वितरण कैंप का आयोजन किया जाएगा। इसके लिए किसानों से आवेदन प्राप्त किए जा रहे हैं ताकि समय पर किसानों को लाभ दिया जा सके। उपायुक्त ने कहा कि केसीसी ऋण प्राप्त करने के लिए किसानों को आधार कार्ड, बैंक खाते का विवरण, मोबाइल नंबर, पासपोर्ट साइज का दो फोटो जमा करना होगा। एक लाख तक के ऋण के लिए मुखिया या ग्राम सभा से अभिप्रमाणित और एक लाख से अधिक ऋण के लिए संबद्ध पदाधिकारी द्वारा अभिप्रमाणित सर्टिफिकेट जमा करना होगा। पश्चिमी सिंहभूम जिला ओलंपिक संघ की ओर से 23 जून को विश्व ओलंपिक दिवस के अवसर पर कई कार्यक्रम का आयोजन किया जा रहा है। ओलंपिक दिवस पर सुबह छह बजे शांति दौड़, फिटनेस, पर्यावरण और साइकिल ऑफ चेंज अभियान की शुरुआत गौशाला चौक से होगी, जो चेंबर पार्क में समाप्त होगी। संघ की ओर से 2022 के पदक विजेता को सम्मानित भी किया जाएगा। झारखंड अधिविद्य परिषद रांची द्वारा बारहवीं एवं दसवीं की बोर्ड का परीक्षाफल प्रकाशित हुआ, जिसमें पद्मावती जैन सरस्वती शिशु विद्या मंदिर का दसवीं का परीक्षा परिणाम शत प्रतिशत रहा। इस परीक्षा में विद्यालय के कुल अठहत्तर विद्यार्थी सम्मिलित हुए। इसमें इकहत्तर प्रथम श्रेणी एवं चार द्वितीय श्रेणी से उत्तीर्ण हुए हैं। विद्यालय के मानकी देवगम ने 480 यानी छियानवे प्रतिशत अंक प्राप्त कर प्रथम स्थान, वेदांत चौधरी ने पंचानवे दशमलव दो शून्य प्रतिशत अंक प्राप्त कर द्वितीय स्थान तथा संध्या बिरवा ने नब्बे दशमलव शून्य आठ प्रतिशत अंक प्राप्त कर तृतीय स्थान प्राप्त कर उत्तीर्ण हुई हैं। आज के लिए बस इतना ही। कुछ और खबरों के साथ हम फिर हाजिर होंगे। तब तक न्यूज़ टाइम्स की पूरी टीम को दीजिए इजाजत। नमस्कार।